नमस्कार, मैं हूँ अभिशेक चंद्रा और मेरे साथ हैं मेरे सहयोगी डेवानशु प्रभात पिछले कुछ दिनों से गुजरात में बिहार और यूपी के जो मजदूरों पर जिस तरह की घटनाएं हो रही हैं और वो बिहार और उत्रप्रदेश को रुक करने को मजबूर हो गये हैं इसको लेकर के हाल में बिहार में राजन्तिक घटना करम बहुत तेजी से बदले हैं केवल बिहार में ही नहीं गुजरात में भी बहुत सारी राजनेतिक गतीविदियां उभरी हैं और एक बड़ी गतीविदि जो है पिछले दिनों नजर आई पत्ना की सड़कों पर और गुजरात में भी कि गुजरात के पाटिदार नेता हार्दिक पतेल ने पत्ना की सड़क यहां के मजदूरों को किसी तरीके से तंग किया जा रहा हो या उन्हें किसी तरीकी धंकी दी जा रही हो तो वो हार्दिक पटेल के इस हेल्प लाइन नंबर के संपर्क करें Life Cities की तेस्तरा जो रिपोर्टिंग टीम है वो पिछले दिनों से जब से ये पोस्टर जारी हुआ है तब से तहकीकात है वो कर रही थी इसके तह तक जा रही थी हमारे सायोगी तेस्तरा रिपोर्टर देवानशु प्रभाद इसके पीछे काफे दिनों से लगे हुए था जब Life Cities के देवानशु प्रभाद इस बात का खुलासा कर रहे हैं आज सुबह से लिए प्रयास कर रहे थे देवानशु क्या निकला नतीजा देखे अब से सुबह से ही मैं फोन कर रहा था तो सुबह से लेकर दो पहर तक फोन बन था और देश साम वो फोन आन हुआ अलग अलग नमरों से फोन कर रहा हूं मैंने फिर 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 फोन उठने रहा है कभी वो काट दिया जा रहा है तो लगतार आप यह कह सकते हैं कि जो हार्दिक पर्टेल ने बिहारी समेट जो उत्तर भारतियों की सुरक्षा की गरेंटी लिए थी वो प्यूरी तरह से वह ठाई कर वो एक सियासत कि उन्होंने किया कि हम एक हेल नमबर जारी करते हैं आप उन्हें फोन कीजिए लेकिन कोई फोन उठाई नहीं रहा है ऐसे में आप ही सो सकते हैं कि अगर कोई बिहारी या उत्तर भारती जो लोग वहां फसे होंगे उन्हों पर किसी को हमला करने वाला है होनी जब नहीं उठा रहा है लाइक्षेटिक के दर्सकों को हम एक बार फोन करके आपको दिखा दें कि जो उन्होंने हेल्प लाइन नमबर जारी किया था वह नाइन नाइन सेवन नमबर के जरी उन्होंने कहा था कि कोई भी दिक्कत हो बिहारी कोई अगर मार्पीट करता है तो इस हेल्प लाइन नमबर पर फोन करें अभी हम आपके सामने इस हेल्प लाइन नमबर पर फोन करेंगे और बताएंगे आप ऑडियो सुनिए कि क्या रिस्पॉन्स आ रहा है उस नमबर के जरीए ये वो नमबर है 9978520793 को दिवानशु आपके सामने इस चीज का लाइब डेमो दिखा रहे हैं लाइब डिमोंस्टेशन कर रहे हैं कि इस नमबर को हम अपने सेलफोन नमबर से ट्राइब कर रहे हैं और इस नमबर की फिलहाल घंटी जा रही है मगर कोई भी व्यक्ति ऐसा मौजूद नहीं है जो कि हार्दिक पटेल के इस तथा कथित हल्प लाइन नमबर पे हमारी मदद कर सकते हैं रुपया थोड़ा समय पच्छी संपर्ग साथा प्रयाज कर रहा है आप अपनी बात को दूसर नमबर पे हम ट्राइ करेंगे एक बात जो मैं अभी जस्ट गौर कर रहा हूं ये नमबर जो डिवांशू है ये जो हल्प्लाइन नमबर है वो ब्लैंक नमबर है और किसी नाम तो सेव नहीं किया हूँ है अपने फोन बुक में और जैसे ही इस नमबर को वो डाइल कर रहे हैं आप एकवा डायल करें इसको अब द्यवांशू पता रहे हैं दूसरे नमबर के वारे में बारे में आपको दूसरे नमबर पर लो आप देख सकते हैं ये नमबर तो मौझूदी नहीं है और बजापता है इस पोस्टर जो है टूटर पे भी हार्दिक पटेल ने शेर किया था जिसमें लिखा था कि उत्तर बिहार जार्खन समेथ बिहार गुजरात से जो बाहर से जो रोजी रोटी के लिए गुजरात आते हैं जो लोग अगर उन्हें कोई मारता है या गुजरात में जंपी छोड़ने की देता है तो वह इस नबर फोन करें और इस पोस्टर के नीचे आप पेस्फॉक हार्दिक पटेल का उन्हों लिंक दियाओ है इंस्ट्राग्राम पेज का लिंक दियाओं है ट्वीजकाव्तिक और आखनी में लास्ट में यह वाटसंप नमबर का भी लिंक दियाओ लेकिन तो आ पर कई ऑगर कोई भाड़ी समय को फसे होंगे को वहां पर फसे होंगे कर रही ते ngay क्या कर रही थी दमरू बजा रही थी, हार्दिक पटेल का वो लगातार बसाब भी करते आ रहे हैं, लेकिन अब भी जो तस्वीर नजर आ रही है कि वो help line नमबर पूरी तरह से एक तरह से कह सकते हैं कि आप हर्जी है, जब फोनी ना उठाए तो उसको क्या फाइदा भी, विहारी हो या उतर भारतिय के लोग हो जो उस नमबर का कोई फाइदा उठा ही नहीं सकते, तो हर्दिक पटेल ने वो नमबर क्यों जारी किया था, यह साफताओ पर जो लग रहा है कि एक पॉलिटिकल कदम है, पॉलिटिकल माइलज राजने तिक माइलज लेनी के लिए हर्दिक पटेल ने मत पर है कि हर्दिक पटेल बिहार के और यूपी जो लोग है, उनकी मदद करेंगे, जो भी तकलीफ में गुजरात में, गुजरात में रहे ह ही लेकिन पूरी तरह से सियासत करने के लोंने ने पटना में也ुपलान का पोश्टर बाला, अब जो डाला को फार्ज ए ऐए फोई एक बड़ा सियासिय स्टन्ट था और यहां चोड़ना चाहूं कि लगातार जो हार्दिक पटेल है अलपेश ठाकुर का बचाब भी कर रहा है अच्छा अलपेश ठाकुर उन्हों पे आरोब भी लगा है कि उन्होंने जो कार करता थे जो उनको सेना बनाई है उसको लगातार हूँ अलपेश ठाकुर का बचाब कर रहे हैं और पियम मोधी को बेर भी रहे है वो तो समझे आता है गुजरात की बैकवर्ड पॉलिटिक्स है उसमें वो सपोर्ट करेंगे ही करेंगे लेकिन आप एक बड़ा वाजिब सवाल उठा रहे हैं लाइफ सीटीज के देवांशु जो हैं फिलहाल एक बड़ा वाजिब सवाल उठा रहे हैं कि अगर सही माइने में हार्दिक पतेल को बिहारियों की मदद करनी होती तो यह जो पोस्टर पतना की सडकों पर उनकी पाटी दोरा उनकी संस्ता दोरा लगवाया गया है यह पोस्टर गुजरात के विभन जिलो में अलग-अलग इलाकों में लगाए गये होते उन फैक्टरियों के सामने लगाए गए होते जहां पर बिहारीयों को तंग किया जा रहा है मगर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ देवांशु बिल्कुल बिल्टा ये बन अगर बिहारी मज़ूर परशान होगा तो वो बिहार वापिस आएगा जब वो बिहार वापिस आचुका होगा उन पोस्टर को पढ़ते रहे हैं क्या फायदा कोई फायदा नहीं है अच्छा आपको ऐसा भी कोई केस नजर आया क्या कोई ऐसा सिंगल विक्ति मिला हो जो जिसने ये बताया हो कि इसने हल्प लाइन नंबर पर फोन किया और किसी ने भी उसकी बात को सुनी या फोन को उठाया आप यह भी बता रहे थे कि फोन बीच में काफी समय तक बंद भ हुआ तो उसके बाद से लगातार रिंग जा रहे है कभी फोन को काटा जा रहा है ऐसा यह नहीं है कि कभी फोन को काटा जा रहा है और कभी तो फोन उठता ही नहीं है अच्छा हरकत उस साइड से बल्लकि कि जो भी रिसीवर है किसी के पास है और किसी के पास है लेकिन वह उठानी रहा है जान मुझ के नहीं उठा रहा है यहां यह इस बात को गौर करने की जरूरत है रही बात आपने सब्सक्स जो की फोन के पास हार्दिक पड़ेश तथा कथित हेल्प लाइन के नंबर के पास मौझूद है उसके साथ मौझूद है कभी तो वह फोन आफ कर दे र पाड़ी और उपी वालों को एक तरह कैसे कहा था कि हम सुरक्षा की गरंटी देते हैं या देने की कोशिश करेंगे सब वादे फेल हो गया इवानेता है हाल के दिनों में ही राजनीती में आया है एक मुकाम उन्होंने गुजरात में हासल किया है और अभी से ही वो जूटे वादों का पुलिंदा शूरना सुरू कर दिया यह जो एक कदम है शुरू में हाला की लगा था कि हर्दिक पडे जो हे कुछ बड़े काम करना चाहा रहे हैं उनका राजनेतिक कदम होने वाला है ये बड़ा होने वाला है मगर फिलहाल जो है सारी चीजें इस तरीके से नज जारी करते हैं और health partner करने के बाद जो है उस पर कोई सच या जारतर समय phone off रहता है और on भी रहा तो कोई बैक्टी phone उठाता नहीं है और फोन कभी-कभी रिंग जाती है पूरी घंटी चरे जाती है कभी-कभी जो उस घंटी को बीच में काड दिया जाता है तो इतना तो जरू पर उनकी जो संस्था है बड़े सारे पोस्टर्स लगा रही है कि वो बिहारी मजदूरों का जो गुजरात में हैं मदद करना चाहते हैं मगर लाइट सीटीज के देवांशू प्रभात ने अभी बड़ा खुलासा किया है कि उस हेल्प लाइन नंबर पे कोई भी वेक्टी ज फोन को काट दिया गया है यानि कि डिस्कनेक्ट कर दिया गया है सुनिए वो रिकॉर्डिंग जीग राहत ने आप कॉल करी गया छो कि हम ना मौजूद न थी आप पोताना करन्ट टैरिफ ना प्रमाने वाइस मैसेज पन छोड़ी शको छो वाइस मैसेज छोड़वा माटे पद्याशू चलते चलते आखरी बात क्या बोलेंगे आप आखरी बात ये कह सकते हैं कि जो हार्दिक पटेल ने हिल्पनाइन नंबर जारी किया था वो एक तरह से एक सियासी स्टन्ट था उनका वो बस एक दिखाना चाते थे कि मैं यूपी और बिहार के लोगों के साथ यूपी के लोगों को नंब यूपी को बाता वूंम सकते हैं कि अगर कोई बिहार या रूपी का लोग तो बिहार को यूपी कौह रहा है पिछले दो दिनों से कल से और अब से Life Cities में जो प्रयास किया और आज दिन भर ये प्रयास करता रहा इसके बाद तो मेरे पास सिर्फ एक ही शब्द है हार्दिक पटेल के इस कदम के बारे में बयान करने के लिए और वो शब्द है छलावा हार्दिक पटेल ने बिहार के लोगों के साथ में बिहार के मजदूरों के साथ में अपने इस राजनेतिक कदम के बाद कहीं ने कहीं एक बड़ा छलावा किया है Life Cities के पटना न्यूजरूम से मेरे और दिवांशूप के साथ अभी इतना ही नमस्कार